हेलो फ्रेट आज आपनों के लिए एड्मिशन और पार्ट विलकार्ट केस नंबर फिप्थ लेकर आये हैं और आज लोग आगी भी कोशन सौर्फ करेंगे आप लोग वीडियो जरूप देखें यह ली के बीच में छोड़ करके सोच लेके और फिप्थ केस ही होगा ठीक है तो आगे पूरा वीडियो देखा करें आप लोग बीच में ना छोड़े और कोई भी स्टार्ट करें कोई भी लड़काय स्टार्ट करें पढ़ना तो जैसे कि आप लोग यूटूप पजाईएगा तो अगर माल लेकिए कि नॉट फर प्रोफिट और नाइगेसं का आपको टू खोजना है थ्री खोजना है तो बस चेप्टर का नाम बोलिए और प केस फिट पर बात करेंगे कि वेंट शैर और निव पार्ट्नर इजिव है और निव रेसिओ पार्ट्नर deben ए यालि नीव पार्ट्नर का See और फिप्त में और वान्न में कोई डिफ्रेंट नहीं है थोड़ा सा डिफ्रेंट है क्या डिफ्रेंट है हुँ जब हम लोग टोटल प्रोफीट को वन मानते ये उन में से नूज पार्टनर का जो शेर को माइनस करते हैं माइनस करने के बाद और रिमेनिंग प्रोफिट न रहसं थी और ड्यूप स्थार्ट नूर रिचिए अंकी और बसान फाइब सेटन दिया हुए है और चन्दम शेरीन प्रोफिट दिया है वन अप्वान फिप्ट अब यासन शुरू करेंगे लेट टोटल प्रोफिट इक्वाल वन शेकेंड वन से निव पार्टनर के सेर को माइनस कर देंगे फिर फाइब माइनस वन यानि 4 बाइब 5 रेमेंग प्रोफिट अव यहां पाजाया है वे अम लोग निव रिशियो अव ओल्ड पात्नी अंकी बसं तो देखिए वन में और फिफ्ट में ही को डिफरेंट होता है यहां आप रमोड रेशियो लेग रखते लेगन आप रखेंगे निव रेशियो क्योंकि फिफ्ट केस है निव रेशियो दिया होगा है और यहां से मल्टिप्लाइव कर देंगे जो रिमेनिंग त्रोफिट होगा बीस बाटा में साथ आठाइस बाटा में साथ तब यहां पराएवी हम लोग निव रेशियो और और पार्टन 20 बाइ 60 28 बाइ 60 अनिव पार्टनर का वन फिफ्ट है 60 20, 28, 12 20, 28, 12 बीसको कटा सकते है आपलो 4 से कटाई पहलो 2 से कटाई एना 10, 14, 6 और यहां पर पाच, साथ, तिन यह आपका यंसा होगा अब अब लोग आगे बढ़ेंगे हवारे निव प्रोफिट शेरिंग रेस्टियों फाइंट करने लिए पाच केस्ट थे पाच केस्ट पर हमड़े कोशन सॉल्व कर लिया ठीक है और जिसको जो प्रोब्लम होगा वाट्सप से हमसे संपर्ख करेगा लेकिन अब हम लोग सेक्रिफाइसिंग रेस्टियों के उपर जलेगे जैसे सेक्रिफाइसिंग रेस्टियों के बारे में आप लोग आल्रेडी का किया गया है बताया गया है कि the ratio in which old partner sacrifice their share in profit to new partner as known as sacrificing ratio यानि sacrificing ratio वैसा रेस्टियों है जिसमें एक old partner अपने profit के जो sharing है उसमें से कुछ ही सा new partner को का करता है देता है तो उसे हम लोग बोलते हैं sacrificing ratio तो अब हम लोग को यहां से calculate करना हूँ अभी तक का new ratio हम लोग find कर रहे थे यहां से sacrifice ratio find करना होगा तो देखिए question पर depend करेगा कि question क्या कुछ रहा है आप से question बोला है कि ऐसे हमें को case इसमें देख लेते हैं अलाकि इसमें case कोई माइनी नहीं रखता है देखिए आपने जो पांच case पढ़ा होगा है पांचो case पर ही question होते हैं new profit sharing ratio अगर निकालने के लिए नहीं देता है तो short में काम करने के लिए हम लोग यह अपनाते हैं ऐसे अगर हम चाहे तो पांचो case तक new ratio अगर हम निकालने आ गया तो sacrifice ratio थो हम आसानी से निकाल सकते हैं तो यह जो हम case लिखे हुए sacrificing में अगर केवल sacrifice निकालना होगा तो थोड़ा सा short में काम हमें करने के लिए आप लोगो दोनों तरीका हम बताएंगे कि जो हम 5 case पढ़े हों उसको भी हम sacrifice ratio निकाल सकते थे और अभी जो पुर्णने जा रहे उसको भी हम लोग sacrifice ratio निकाल सकते थे तो जैसे दिखिए इसमें case दिया है कि when the share of the new partner is given without maintaining the details of sacrifice made by the old partner मान लेजिए कि new ratio of new partner का दिया है लेकिन यह नहीं बताया है कि old partner ने कितना कितना sacrifice किया है तो यह आपको पता है ना condition ही first है new profit sharing ratio निकालने का ही condition कौन है first है तो इस case में अगर मान लेजिए कि first case रहे आप दिमाग में बैठार लीजिए कि जो आप match case पड़े हुए है उसी का यह first case है अगर इसमें हमें sacrifice ratio शिफ निकालना है तो देखिए क्या कहा रहा है A, B and C are partner sharing profit in the ratio of 432 D is admitted for one third share in future profit what is the sacrificing issue देखिए अगर यहां पर new profit sharing ratio और sacrificing issue निकालने के लिए कहा होता तो हम वही तरीका अपनाते जो हम लोग ने सीखा हुगा है first case में late total profit one one से new partner के sharing को minus करते हैं third में new ratio of old partner fine करते हैं फिर all partner का new profit fine करेंगे फिर उसके बाद sacrifice निकाल देंगे लेकिन यहां पर केवल बोल रहा है कि आप केवल sacrifice निकाले हैं तो देखिए sacrifice जब निकालने के लिए बोल देता है तो यह देखिए पहला आपनों को तरीका बताने कैसे कीजिएगा share in कौन यह partner है हमारे D D. share in profit one of one third है अब देखिए का रहे हम लो बारी बारी से निकाले मिए सिदा से निकाले मिए किभे-च्विफायस अब येका सभीनिकालना नहीं किव सो कुछ नहीं बोल था पॉर्शन के को मुठी के यह लेएगना जहिए कि one upon heart में ये कितना हिसा दिया तो जोड़ लेंगे चार, तीन, साथ, अधू, नौ क्यानि four by nine उसी तरह बी का निकालेंगे सेक्टिप five one upon heart और उसका है रेशियो three by nine उसी तरह निकालेंगे सी का सेक्रिफाइस one upon heart का two by nine देखिए क्या करेंगे हम लोग ये तो आप लोग पता है twenty seven हो जाएगा twenty seven और two by twenty seven देखिए तो लिख सकते हैं हम लोग सक्रिफाइस्सी रख़ियो रख़ियो । रख़ियो रख़ियो अ A, B, रख़ियो का तो आप समाझ सकते हैं 4 by 27, 3 by 27, 2 by 27, LCM 27 कर दीजिए और 4, 3, 2, 4, 3, 2 आगया आप लोग बड़ा देख रहे होंगे कि ये तो जो ओल्ड रेशियो दिया वही आगया है देख ओल्ड रेशियो दिया न 4, 3, 2 आप लिख भी सकते हैं उपर में अब नहीं दिखे पहले और प्रोफिट शेरिंग रेशियो 4, 3, 2 थाद आप सेक्रिफाइस रेशियो भी का आगया 4, 3, 2 एक चीज़ और ध्यान दिजिए आपको शॉट में यदि long portion आगे आएगा बनाने के लिए और आपको condition first major आएगा सेक्रिफाइस निकालने के लिए तो आप यह भी काम कर सकते हैं यह क्लाइन दिख सकते हैं नोट में कि this case this case old ratio equal sacrifice ratio इस condition में जब first condition आपको नजर आए जब आपको लगे की new profit sharing ratio आप जो पढ़े हुए हैं उसी के जैसा यह first case होता है अगर यह नजर आए तो समझ लिजिए या तो आप आप ऐसे निकाल लिए और एक लाइन भी लिख सकते हैं this case old ratio equal sacrifice ratio इस स्थिती में हमारे old ratio और sacrifice ratio के क्या होते हैं बराबर अगर माल लेजिए कि इसी question में आपसे कहते हैं यह बन गया complete फोगे आपका यह method आपका one था यह method का था one और यह method two आपको बताने जा रहे हैं तोड़ा ध्यान देजिए आपको method two यह तो यह वही बीदी हो गया रहे जब short में हमें sacrifice ratio निकाल लेकिन इसी question में अगर कोह दिया होता है यहां पर कि आपको new ratio में निकालना है और sacrifice ratio भी निकालना है तो फिर वही काम करते हैं हम लोग पहले जैसे old profit sharing ratio of a, b and c क्या है बाइट तो 4, 3, 2 आप लेक सकते हैं कि d share in profit one third d का profit one third है उसी तरह चलिए फेरा late total profit equal one one में से one upon third को less किजिएगा तो 2 बाइटा बचेगा फ़र जिसको हम लोग remaining profit काते हैं तब third में आएंगे निखेंगे new ratio of all partner और नहीं old हो रहा है old partner तो a, b और c अब करते क्या हैं लोग तो जो यह old ratio ही रखते हैं आपको a, b और c 4 by 9 3 by 9 और 2 by 9 यहां से अब रिमेनी profit से multiplied होगा 2 by 3, 2 by 3, 2 by 3 8 बटा में 27 और 6 बटा में 27 और 4 बटा में 27 तब आप यहां पर लिख सकते हैं new ratio of all partner देखें तो यहां बदीखें 8 बटा 27 6 बटा 27 4 बटा 27 अनाया साइदार कहीं 7 बटा 3 यहां पर देखें 8 हो जाएगा 6 हो जाएगा 4 हो जाएगा और यहां पर 9 हो जाएगा यानि आपका यह new ratio आया आप 6, 4, 9 लेकिन आपको निकालना क्या है तो sacrifice ratio निकालना है तो जब portion में पूछी देगा कि new ratio भी निकालना है और sacrifice तो देखें new ratio तो निकाल दिए अत्तर इंकाम और बढ़ा देगे calculation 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 or sacrifice ratio किसका किसका निकालना है इसे A, B और C क्योंकि new का तो निकालने नहीं new तभी अभी आया है तो देखेंए आपके पास old ratio है क्योंकि sacrifice ratio बराबर आपको पता ही है formula क्या होता है sacrifice ratio एकोल होता है old ratio minus new ratio तो A, B और C कानी कालना जाया है तो यहां से ओल लिखेंगे 4 बाटा 9 3 बाटा 9 और 2 बाटा 9 और यहां से निम देखेंगे जोडाया सब कालेकिन 3 को कहीं निकालना जाया 8 बाटा 27 6 बाटा 27 और 4 बाटा 27 LCM विजेगा तो 27 होगा 3 बार बेकटेगा तो यह 12-8 यानि 4 बाटा 27 27 9-6 यानि 3 बाटा 27 और यहां पर भी 27 और यह हो जाएगा 6 और 4 यानि 2 बाटा में 27 आप लिख सकते हैं 4 बाटा 27 3 बाटा 27 और 2 बाटा 27 को 27 होगा आप लोगा 4 3 2 यानि आगे आगे आगना 4 3 2 एंसर का कोई इफेक पड़ा इसमें भी 4-3 दो आया था और उसमें भी 4-3 दो आया अंदर क्या है तो आप दो जो 5 केस सीख्यों में नियू रेशियो निकाल लेगा बस उसी 5 केस को कोश्म कोई रहेगा बस एक लाश्ट में सेक्रिफाइस रेशियो निकालना होगा लेकिन सब खाली सेक्रिफाइस रेशियो पूछ रहा है तो हम सौट में काम करेंगे आना येकर नियू रेशियो भी पूछ रहा है तब पहले नियू रेशियो निकालनेगे फिर सेक्रिफाइस रेशियो निकालनेगे ये बात होती है इसमें कोशन जो आपका आगे को दिया है कोश कि अगर मान लिए कि देखिए वन बाई सिक्स को हमने लिखा है सेवन अपॉन फॉर्टीटू अगर आपको बात समझ में नहीं आ रही तो देखिए यह किया है यह समझ सकते हैं यह समादध में लिक्ति क्यूंकि कटाये और शांच से 10, 3, 7, वहीं उसका मोहन का 7 वटा का हो गया 42, एक दस वटा 42 और उनका 3 वटा 42 है, इनके इक्वारिती में लाने के लिए किल्किवी इनका निचे था, जो 42 था, जो भी था, तो टेमिनेटर जो था, उनका 42 था, इसलिए हम इनके 42 कर दिये, ताके जोनों सब इक्वारिती चाह करने के लिए तो आप समाझ सकते हैं और देखेट बात और यह केस 5 जो भी दिया था नियू रेशियो फाइंड करने का उसे बहार तो इसको हम क्या मांदे हैं के 6 एनी सेग्रिफाइस रेशियो निकाल रहे हैं आपको नियू रेशियो भी वह पांचोग काम करेगा उस पाधा आपना का उल्ड रेशियो और नियू के सांथ और ओल्ड और नियू पोइंट इंप्रूड करके पुरा नियू रेशियो दिया है तो समाझ मिने की कंडिशन आपको सेग्रिफाइस रेशियो निकालने के लिए यह 6 हो गया आपके समझ से अगर बुक का देखा जा तो यह 3 ह अगर शेक्रिफाइस मेजाइगा तो